दोस्तों, आपने इंटरनेट पे अंजीर खाने के फायदों के बारे में सुना होगा, लेकिन अंजीर खाने का सही तरीका कोई नहीं बताता। बॉडी के नेचर के हिसाब से किसी भी चीज का सेवन करना चाहिए। अगर आपकी बॉडी गर्म प्रकृति की है तो आपको कभी भी ऐसे ही ड्राई अंजीर नहीं खाना चाहिए। उसी तरह वात और कफ नेचर वालों को कैसे खाना है, इसके क्या फायदे होते हैं, हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो से बने रहिए और वीडियो ये जानकारी अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक, आपका प्यार हमारा मोटिवेशन अप करता है। और अब तक आपने हमारे इस YouTube channel Ayurveda best solution को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो डालूं आपको मिल जाए। सबसे पहले जानते हैं हम अंजीर खाने के फायदे के बारे में, उसके बाद हम जानेंगे अंजीर खाने का सही तरीका। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि अंजीर का सेवन सिर्फ लड़के ही कर सकते हैं, पुरुष ही कर सकते हैं। अंजीर ऐसा फल है जो स्त्री और पुरुष यानी महिला और पुरुष दोनों को बराबर फायदे देता है। अगर आप रोज दो अंजीर खाएंगे तो आपको कभी भी थकान, कोलेस्ट्रॉल, मोटापा, पेट से जुड़े हुए रोग और दिल से जुड़ी बीमारियां नहीं होंगी। अंजीर में फाइबर काफी ज्यादा मात्रा में होता है, जिसकी वजह से आपका वजन कंट्रोल में रहता है, आपको मोटापा नहीं आता। फाइबर का हमारे रोज के भोजन में बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है। फाइबर न सिर्फ डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छा होता है, बल्कि यह कैंसर के खतरे को भी कम करता है और टाइप टू डायबिटीज होने के खतरे को भी ये कम करता है। फाइबर वाली चीज खाने से पेट लंबे समय तक भरा रहता है, जिससे आपका वजन कंट्रोल में रहता है। अंजीर खाने से दोस्तों हड्डियां भी मजबूत होती हैं, क्योंकि अंजीर में कैल्शियम काफी ज्यादा मात्रा में होता है। हमें एक दिन में एक हज़ार एम जी कैल्शियम की जरूरत होती है, लेकिन दूध पीकर और अच्छी डाइट लेकर भी हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी रहती है। इसलिए अगर आप अंजीर को डाइट में शामिल करोगे तो भविष्य में आने वाले समय में कभी भी आपके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी, और अगर कैल्शियम की कमी है तो भी दूर होती है, क्योंकि अंजीर में काफी मात्रा में कैल्शियम होता है। अंजीर खाने से आपका ब्लड प्रेशर भी कम होता है। अंजीर में पोटेशियम काफी ज्यादा मात्रा में होता है। पोटेशियम एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण मिनरल है, जिसकी जरूरत हमारे शरीर को होती है। पोटेशियम का नियमित सेवन करने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। जो पोटेशियम होता है यह सोडियम के बुरे प्रभाव को कम करता है। आजकल का जो हमारा खान पान है उसमें हम प्रोसेस्ड फूड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और प्रोसेस्ड फूड में सोडियम काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। सोडियम के बुरे प्रभाव को कम करने के लिए हमारी डाइट में पोटेशियम का होना बहुत ही ज़रूरी होता है। पोटेशियम को ज़्यादा मात्रा में खाकर दिल की बीमारियों और किडनी की बीमारियों से बचा जा सकता है, जो अंजीर में होते हैं। इस तरह से आपके दिल को भी ये मजबूत बनाते हैं और दिल के सेहत को सुधारते हैं। अंजीर दोस्तों पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अंजीर में जो फाइबर होता है वो एक हेल्दी डाइजेस्टिव सिस्टम को मेंटेन करने में मदद करता है और कब्ज को दूर करता है। आपका पेट सुबह सही तरीके से साफ हो, इसके लिए आपके भोजन में फाइबर होना बहुत ही जरूरी होता है। फाइबर की कमी से पेट कभी भी अच्छी तरीके से साफ नहीं होगा। अंजीर दोस्तों ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल में करते हैं। अंजीर में जो पोटेशियम होता है वह ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने का काम भी करता है। तो जिन लोगों को डायबिटीज होती है उन्हें पोटेशियम ज़्यादा खाना चाहिए। अंजीर में एक क्लोरोजेनिक एसिड होता है ये भी आपके ब्लड शुगर को कम करने का काम करता है, लेकिन आपको रोजाना दो अंजीर से ज़्यादा नहीं खाना है। खाने का तरीका मैं वीडियो के अंत में बताता हूँ। अंजीर खाने से खून में ट्राइग्लिसराइड का लेवल कम होता है। ट्राइग्लिसराइड एक तरह का फैट होता है जो हार्ट अटैक के लिए जिम्मेदार होती है। अंजीर में एक तो एंटीऑक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं और दूसरा इसमें ब्लड प्रेशर को भी कम करने के गुण होते हैं। इन दोनों के कारण आपकी नसों के अंदर कोलेस्ट्रॉल जमने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। तो इन सभी को फायदों को देखकर दिन में दो अंजीर जरूर खाइए। चलिए बात करते हैं कि अंजीर किस तरह से सेवन करना है। दोस्तों, अगर आप अंजीर का सेवन मोटापा कम करने के लिए करना चाहते हो तो एक बहुत ही अच्छा तरीका बताता हूँ। रात को तीन से चार अंजीर को एप्पल साइडर विनेगर में भिगो कर रख देना है और सुबह उस अंजीर को चबा चबा कर खा लेना है। और जो एप्पल साइडर विनेगर बचा हुआ है उसका दो चम्मच विनेगर एक गिलास गुनगुने पानी के साथ अंजीर खाने के बाद ले लेना है और बचा हुआ जो विनेगर है उसे अगले दिन उपयोग में ला सकते हैं। अगर आप वजन बढ़ाना चाहते हैं और बहुत दुबले पतले हैं या फिर कमजोरी के शिकार हैं, शरीर में ताकत और जोश की कमी है, पूरे दिन आलस थकान लगी रहती है, शरीर में खून की कमी है, तो अंजीर खाने का मैं दूसरा तरीका बताता हूँ। तो उसके लिए क्या करना है, एक गिलास दूध में चार से पाँच अंजीर को डालकर उसे बॉयल कर लेना है और रात को सोने से आधे घंटा पहले अंजीर को चबा चबा कर खा लेना है और दूध को भी पी लेना है। आप ऐसा सुबह नाश्ते में भी ले सकते हो। अगर आपके शरीर की तासीर गर्म है, यानी कि आप पित्त प्रकृति के हैं, गर्म चीजें आपको खाना मना है, तो अंजीर इस तरह से खाइएगा। रात को तीन से चार अंजीर को थोड़े से पानी में भिगो दीजिए और सुबह खाली पेट अंजीर को चबा चबा कर खा लीजिए। वैसे सूखे अंजीर की तासीर गर्म होती है, लेकिन पानी में भिगो देने के बाद इसकी तासीर ठंडी हो जाती है। और अंजीर जो फल होता है, जो कच्चा फल होता है, उसकी तासीर ठंडी होती है, लेकिन सूखने के बाद तासीर गर्म हो जाती है। तो उसी तरह रात भर अगर आप अंजीर को भिगोगे, सूखे अंजीर को, तो उसकी तासीर ठंडी हो जाती है। अगर आपको पाइल्स की प्रॉब्लम है तो भी आप अंजीर का सेवन कर सकते हो। अगर आप डायबिटिक हैं तो आप अंजीर को भिगो कर खाइए या फिर दूध के साथ लीजिए, लेकिन दो अंजीर से ज़्यादा सेवन ना करें। इसके अलावा अगर आपके हाथ पैर में हमेशा दर्द रहता है, गठिया हो, अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, नसों से संबंधित कोई कमजोरी है, तो आप अंजीर को सूखा ही खाइए। वात प्रकृति के हैं, यानी कि जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, नसों से संबंधित कोई समस्या है, तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में वात यानी कि वायु बढ़ा हुआ है। तो वात संबंधित रोगों में गर्म चीज़ों का सेवन करना चाहिए। तो आपको सूखे अंजीर खाने हैं। तीन से चार अंजीर को चबा चबा कर खा लेने हैं और ऊपर से एक गिलास गुनगुना दूध पी लेना है। अगर आप कफ प्रकृति के हैं, सर्दी खांसी की समस्या हमेशा रहती है, अस्थमा ब्रोंकाइटिस की समस्या रहती है, तो रात को कभी भी आपको दूध नहीं पीना है। आपको सिर्फ अंजीर खाने हैं और ऊपर से गुनगुना पानी पी लेना है। अगर आप चाहें तो सुबह के समय, नाश्ते के समय दूध और अंजीर का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये है अंजीर खाने के फ़ायदे और अंजीर खाने का सही तरीका। वीडियो जानकारी कैसे लेगी आप हमें कमेंट्स कर बताना और इस वीडियो को जरूर अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर करना। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।